Hello everyone, today we will study about subsets, set sector में एक subset ही होता है, subset क्या मेंते हैं, समझे, पहले तो definition को रीड़ दिजी फिर मैं example set को सम्झाद हुआ, if all the elements of set A are in set B, then A is the subset of B, जैसे मैं example तर पर एक set मैंने कोई A लिया, suppose that this is 1,2, and B is 1,2,3, आपके दिखिए, कि क्या A के सारे elements B में हैं, A में क्या-क्या है, 1 है और 2 है, यह 1 और 2, दोनो, B में हैं, yes, therefore we can say that this set A is the subset of set B, अच्छा, यह जो हम लोग बोलतों ऐसे रहे हैं कि A is the subset of B, इसको written में कैसे देंगे, written में subset का symbol यह होता है, लिखेंगे इसको, A is the subset of B, ऐसे लिखा जाएगा, ठीक है, बस simple सी बास, शब्दों पर ध्यान दिजीए, जो यह लिखा है, if all the elements of set A are in set B, अब जैसे मैं कि क्या B जो है, वो set A का subset है, तो देखें आप, अगर B के सारे elements A में हैं, तो जरूर B A का subset होगा, अदरवाइश नहीं होगा, B में कौन कौन से element है, 1, 2, 3, यह सारे element अगर इसमें है, तो क्या सारे element 3 नहीं है, इसलिए सारे नहीं है, इसलिए B is not the subset of A, अच्छा, आपने कैसे रिख समझाएंगे, समझाएंगे, subset के बारे में, question number 1, fill the blanks with symbols, subset and not the subset, अब जैसे ये एक set लिखा है, और ये एक set लिखा है, अब इसके भी पे subset या not subset हमें फिल करना है, तो अगर इस set पे जो elements है, वो सारे इसमें हैं, तो हम ये फिल करेंगे, ठीक है ना, और अगर नहीं है, तो ये फिल करेंगे, तो 2, 3, 4 इसमें है, तेखिए, इसमें 2 भी है, 3 भी है, 4 है, ये अब यहाँ देखिए, इसके सारे elements का X में है, A, B, C, B, C है, A नहीं है, सारे elements नहीं मिलें, इसका मतलब this is not the subset of this, now question number 2, examine true or false, हमने first or second, third part, अचा, question number 1 में जो हमने first or second part किया, other parts आपको देखिए, ये set इसका subset नहीं है, ऐसा लिखा हुवा है, अभी बास सही है है, गलत है, देखते हैं, इसमें जो elements है, कौन कौन से A और B, अगर ये इसका subset नहीं है, तो A और B इसमें है, देखिए आब इसमें A दि भी है, इसके तो सारे elements है, जबकी निखा क्या है, not the subject, this means, this is यह जब दिखा हुगा है, थर्ड देखेगा, 1, 2, 3, this is the subset of this, यह इसका subset बताएगा है, तो कि इसके सारे elements इसमें हैं, ना, इसमें 2 नहीं है, सारे नहीं है, तो यह इसका subset नहीं हो सकता, it is, this is also false, Now, question number 3, let A is this set, A यह एक set है, इस set को जड़ा ध्यान से दिखेगा, इसमें elements कितने हैं, जड़ा इसमें count करीगा, 1 है, 2 है, कुछ लोग गिनेंगे 3 है, 4 है, 5 है, total 5, ना, 5 नहीं है, 1 है, 2 है, 5 है, और यह पूरा का पूरा जो आप देख रहे हैं, यह पूरा का पूरा एक element है, यह खुद पूरा का पूरा एक element है, याद रखिए इस बात को, यह इस पूरे set A के लिए क्या है, element है, तो और देखेगा, हमें यहाँ भी इससे बजाना है, 24 फाल लाइंग और इनकरेक्ट है, तो मैंने कुछ पार्ट किये हैं, बागी को आप अपने आप ट्राई लिखा हुआ है, curly braces में 3,4 is the subset of A, अब देखिए, इसी को तो मैंने अभी यहाँ पर discuss किया है, कि यह इसका क्या, यह two जो है, set A के लिए क्या है, element है, one क्या है, element है, five क्या है, element है, यह जो curly bracket में 3,4 लिखा हुआ है, यह पूरा का पूरा, set A के लिए क्या है, element है, और element के लि है, incorrect, यह incorrect हो गया, okay, now third part देखिए, अब देखिए, subset, subset में यह देखिएगा, जैसे यह पूरा set लिखा हुआ है, इस set के अंदर एक element है, यह curly bracket लगा हुआ है, तो यह set है, इस set के अंदर यह पूरा एक element है, तो क्या है, इस set के अगर सारे element A में हैं, तो यह set इसका subset होगा, तो आप देखिए, इस set के अंदर element A की है, यह curly bracket लगा है, और यह element set A में, एक element की तोर पे रखा हुआ है, तो जब इस set का यह element इसमें है, तो इसका मतलिए इसका subset है, यह correct है, यह incorrect नहीं है, okay, फिर फोर्थ बात, one is the element of A, one is the element of A, सही बात है, one जो है, A का element है, correct, ठीक है, इसको correct है दीजिए, one is the subset of A, no, one is the element of A, not the subset of A, यह incorrect होगा, अज़े एक बात होगा है, subset, कोई भी set ही किसी दूसरे set का subset होता है, और set जहुन लिखते हैं, तो किसी letter से notation होगा, या फिर curly bracket यूज होगे, तो यहां कहीं कोई curly bracket आया, नहीं, तो यह कोई set ही नहीं हो सकता, set होने के लिए curly versus का यूज होना ज़रू है, तो यह इसका subset नहीं है, यह इसका element है, अब जना आईए, five is the element of A, अगर, अब इसमें A म इसका हुआ है, नहीं, तो इसका मतलब five is the element नहीं है, यह हो गया, incorrect, ओके, इसके बाद में 10th part देखिए, five is the subset of A, आपको मैं एक knowledge देदू, five is the subset of all sets, five, सारे sets का, कोई भी set हो सभी का subset होता है, यह correct, अब देखते हैं, किसी भी set के subset कितने बनते हैं और कैसे subset लिखे जाते हैं, दिखिए, कितने subset पहले यह बता होना चाहिए, जिससे subset लिखते वक्त कोई mistake नहों, कोई छूट नहीं जाएं, इस number of elements in a set is equal to n, अगर इसी set में n elements है, तो इसके number of subset कितने subset बनेंगे, two का power n, अतर अब जैसे exercise 1.3 का question number 4 है, इसमें मुझे जो set लिखने हैं, तो set a में कितने elements हैं, one, two, three, three elements हैं, तो इसके subset कितने बनेंगे, two power n, यानिकी two power three means eight, eight subset बनीगे, अब वो our subset कौन से होंगे, बहुत ध्यान से सुनिए, आपके बता दूँ जो empty set होता है, empty set का notation होता है 5, या तो 5 या curly bracket ऐसे लगा दीजे, इसके अंदर कुछ मत लिखिए, तो इस तरीके से ये दोनों symbol empty set के हैं, और empty set is the subset of all sets, इसलिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले किसी भी set के subset लिखने हो, तो सबसे पहले हम लिख देंगे empty set को, फिर comma लगा के, जिस set का subset लिखना है, उसी set को लिख द सबसेट हो, उसको लिख दीजे, उसके बाद क्या करिए, उसके एक एक elements को लिखिए, जैसे 1 लिख दिया मैंने, फिर 2 लिख दिया, फिर 3 लिख दिया, एक element हो गए, अब अगर 2-2 के pair बन सकते हैं, एक possible they'll make, 1-2, 2-3 and 3-1, अब इसके बाद हम 3-3 के बना सकते हैं, लेकि 3 क बनाएके हो, वो तो पहले मिच चुके हैं, तो इस तरीके सर आप इसको count कर लिखे, 1-2-3-4-5-6-7-8, एक तेराल, 8 subsets, यही 8 हो, इसके subset होगी, ठीक, अच्छा, अब source part में एक set दिया गया है, 5, 5 में हमने बता है, number of elements कितने होते हैं, 0, means n is equal to 0, then the number of subsets is equal to 2 power n, 2 power 0 is equal to 1, यानी कि इसके कितने subset बनेंगे, केवल एक ही subset बनेगा, ठीक है, 5 जो set है, इसके subset कितने बनेगे, एक, अब वो हमने बताया कि 5 हर set का subset होता है, तो 5 खुद का भी subset होगा, और हमने का, जब भी subset लिखे तो पहले 5 लिखे, फिर उसके बाद जो set दिया गया हो, वही घरसे लि इसलिए बस एक ही के सबसे जिसका हो जाएगा